दोस्तों, आज मैं आपको एक नई और स्पेशल ट्रिक का इस्तेमाल करके एक बार में बहुत सारी मिस्सी रोटी बनाना बताऊंगी। और आप देख सकते हैं रोटी यहाँ पर कितनी ज़्यादा बढ़िया बनी है, एकदम रेस्टोरेंट जैसी। और इसको बनाने में टाइम भी कम लगता है और बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। तो चलिए एक बार में बहुत सारी मिस्सी रोटियों को बनाना हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल में डालेंगे दो कप गेहूं का आटा, आधा चम्मच नमक, साथ ही साथ डालेंगे तीन चम्मच बेसन, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चुटकी बेकिंग सोडा। मिला देंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। सबको अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया काट के डाल देंगे, मिलाएंगे अच्छे से। और अब हम पानी डालकर डो तैयार करेंगे। तो हमें यहाँ पर सॉफ्ट डो तैयार करना है। जिस तरीके का डो हम रोटी बनाने के लिए बनाते हैं उसी तरीके का डो बनाना है। तो पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, इकट्ठा नहीं डालेंगे, नहीं तो डो लूज़ हो जाएगा। डो यहाँ पर हमारा रेडी हो गया है। अब हम इसको थोड़ा सा स्मूथ करेंगे। तो हाथों की मदद से दबाते हुए इसको हमें स्मूथ कर लेना है इस तरीके से। और अब हम डालेंगे यहाँ पर एक कप सूखा गेहूं का आटा परथन के लिए। और अब हमें डो में से पोर्शन लेना है और इसकी तोड़नी है बराबर बराबर साइज़ की लोइयाँ। और लोइयाँ बनने के बाद इसका बनाएंगे हम पेड़ा और पेड़े के ऊपर लपेटेंगे थोड़ा सा सूखा आटा। और बेलन की मदद से बेलते हुए हमें यहाँ पर मिस्सी रोटी को तैयार कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। और इसी तरीके से सारी मिस्सी रोटी बना के हम रख लेंगे। तो ये यहाँ पर मैंने पाँच मिस्सी रोटियाँ बना ली हैं, क्योंकि हम यहाँ पर एक साथ पाँच मिस्सी रोटियों को सेकेंगे। तो ये है यहाँ पर हमारी ट्रिक। सेकने के लिए मैंने यहाँ पर ये बड़े साइज़ की कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। कढ़ाई गर्म होने के बाद अब हम बिली हुई रोटी के एक साइड लगाएंगे पानी। तो पानी लगाने में कंजूसी बिल्कुल ना करें, अच्छे से लगाएं। और जिस साइड हमने पानी लगाया है उसी साइड से ही हम रोटी को कढ़ाई के ऊपर रखेंगे। तो सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके सारी रोटियों को हमें गरम-गरम कढ़ाई के ऊपर रख लेना है। ये देखिए इस तरीके से। और आप देख सकते हैं रोटियों में नीचे से बबल्स निकलने लगे हैं। इसका मतलब है कि रोटी नीचे से अच्छे से सिक रही है। अब हमें कढ़ाई को उठाकर इस तरीके से रोटियों को हमें डायरेक्ट ही फ्लेम पे सेकना है। ये देखिए तो यहाँ पर मिस्सी रोटी अच्छे से सिक रही है और बहुत ही अच्छे से ये फूल रही है। दोस्तों, इस ट्रिक का इस्तेमाल करके आप एक बार में बहुत सारी रोटियां बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये तंदूरी मिस्सी रोटी हो गई है हमारी बनके तैयार। रोटी को हम कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से बाहर निकल आई है और बहुत अच्छे से ये सिक गई है। सर्व करने से पहले रोटियों के ऊपर लगाएंगे हम थोड़ा-थोड़ा सा घी। आप चाहें तो यहाँ पर घी की जगह बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन मिस्सी रोटियों को आप पनीर की किसी भी सब्जी के साथ या फिर दाल मखनी के साथ भी खा सकते हैं। दोस्तों, एक बार आप इस ट्रिक से इन मिस्सी रोटियों को ज़रूर बनाएं।
और ये जो ट्रिक है, इस ट्रिक का इस्तेमाल करके आप बहुत सारी रोटियाँ एक बार में बना पाएंगे। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिए। सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए। मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए बाय बाय।